अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए और लाल सब्सक्राइब का बटन दबाईए असलाम अलेकम, वेलकम टू माई चैनल, कैसे आप सोग उमिद करती हूँ, खेरियस से होंगे मैं भी खेरियस से हूँ, अलहम्दलिला, आज हम फेमस अपवानी चिकन बना रहे हैं, जो वाइट ग्रेवी वाला होता है, गोट टेस्टी बहता है इसके लिए हम आदा किलो चिकन ले लिए, इसको साफ हम सिरके के पानी में धो लिए, धही लिए हम 200 ग्रम, काजु लिए हम 20 इसको पानी में भीगा लिए, होममेट किरिम है ये, जो मला ही होती ही घर की, और 10 से 12 हरी मिट्ची लिए हम, दो प्यास लिए बड़ी वाली, बसुरी मेथिली एक चमचा, नमक एक चमचा लिए बड़ा वाला, जीरा पौडल लिए हम आदा चमचा, गरम मसाला आदा चमचा, काली मिर्ची एक बड़ा चमचा, बटल लिए हम थोड़ा सा, अभी हम पीस लिए, जो मैं आप लगको बताई थी, काजु भी हम पीस लिए अभी हम मारिनेट करेंगे, अधरा क्लेसन दाल लेंगे हम, दही दाल लेंगे, ग्रीम मसाला जो हम पीसे थे ये भी दाल लेंगे, ये सारे मसाले दाल लेंगे हम, काली मिर्ची, कसूरी मेर्ची उखरा, ये भी क्रीम दाल लेंगे हम, काल्वी पेस्ट दाल लेंगे, इसको मिक्स करेंगे अच्छे से, यह सारा मिक्स हो गया हमारा, लेमन जूस भी दाल लेंगे हम, इसको एक घंटे के लिए हम त्रिज में रख देंगे, इसके बाद मैं आप पर को बता हूँ, ग्रिल पैन रख लिए हम, तेल दाल लिए इसमें थोड़ा सा, बटर दालेंगे भी, इसमेदा, एक खीज रखेंगे, प्रेश प्रिज अवैंगे, लेज रखेंगे, बालेंगे, लेक में आप देंगे, इस भी दालेंगे, युर घबादे दोड़ादे लेद्टे लेए कर दो हादार्व बार्ण काड़ है अब यह हमारे हो गए इसको निकाल लेंगे रख लेंगे तारी इसी तरह से हम रोस्ट कर लेंगे अगर गिरिल पैन ना हो तो साधे पैन में भी कर सकते। आइक हम निकाल के रख लेंगे और सब्सक्री चिकन हमारा रोस्ट हो गया हम कडाई रख लिए इसमें तेल दाल लिये हम चार चांचे दो इलाइची दो लॉंग और तेस पत्ता दालेंगे इसमें हम इसको थोड़ा सा हम पतने देंगे ये सारा मसाला हम जो बचावा है ये द इसको अच्छे से पकाएंगे जब रिक इसकी कच्छी बोना चलो जगे दस मिनट होगे हमारी ग्रेवी को पकते हुए तफ्रेबन ये गाड़ी होगी अभी हो इसमें जो चिकन था हमारा रोस्ट करके रखे थे ये भी डाल लें सारा हम दाल लेंगे इसके साथ इसको पकाएंगे और दस मिनट ताके हमारा गोष्ट अच्छे से गल जाए इसको जितना हम रख सके उतना अच्छा है मैरेनेट करके राद भर भी रख सकते बहुत भी बहुत टेस्टी बनता ये आप ज़रूर बनाएए एक बार तो ज़रूर बनाएए आप लोग अभी हम इसको दस मिनट के लिए छोड़ देने पत्ते हैं ये दस मिनट के उपर हो गया अभी हम देखेंगे माशालला देखिए ग्रेवी इसकी पूरी जाड़ी हो गई अपने पे है लूज रखना है ये जाड़ी रखना अभी पांच मिनट के बाद म अग्षवप करूंगी अफै कि अए बहुत अछछे से हिए सिकनद्य हमारा घजया झाल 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 देखे फ्रेंड्स अभी हमारा चिकन अक्वानी बनके तयार है आप लोग भी बनाईए रोटी के साथ चामल के साथ किसी के भी साथ खाया जा सकता है अगर आप लोग को मेरा वीडियो पसंद आता है तो सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए कमेंट्स कीजिए जजा कर ला झाल